आगर मैं आपसे कहूँ कि मार्केट में एक ऐसा रेविल्यूशनरी प्रोड़क्ट आ गया है जो आपको सिर्फ संड्रेश से नहीं बल्कि पॉल्यूशन से बचाएगा तो सोचे कितना अच्छा होगा एक रेवियू वीडियो और आज के वीडियो में रेवियू करने वाली हूँ एक रेविल्यूशनरी प्रोड़क्ट का जो की है वाव स्किन साइन्स का यह एंटी प्लुशन संस्क्रील लोशन तो अगर आप सोचने हैं इस प्रोड़क्ट को फिर इंदे के बारे में या फिर आप जाना चाहते है कि कैसा है यह प्रोड़क्ट तो वीडियो को पूरा जरूर देखें नए है मेरे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले वीडियो आपको अच्छा लगए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें तो ब इस प्रोड़क्ट में जो मैंने इसको खरीदा और इसका रिव्यू आज आप लोगों के सामने कर रहे हूं वह यह कि यह जो प्रोड़क्ट है यह सिफ आपको UVA और UVB रेस से नहीं बचाता बिलकि यह आपको पलूशन से भी बचाता है यह इस वाव ब्रैंड की कि यह ऐस सारे ही जो ऌड़र क्लाओर चेटिख रिए हो और क्र्वी फ्री भी होते हैं बात करते हैं पाकेजिंग टो प्रोड़क्ट ज ceso पे जो इस तरह की ट्यूब में आता है आप देख सकते हैं और इस तरह की beautiful green and white color की combination में आता है और इसके लावा इसमें लिखा है water resistant sunscreen lotion मतलब कि ये जो sunscreen lotion है ये water resistant भी है आप बारिश के मौसल में भी इसको अराम से use कर सकते हैं इसके लावा इसमें SPF 40 और skin shield PM 2.5 मतलब ये जो 2.5 micro के जो pollutants होते हैं उससे आपकी skin को बचाता है product आता है इस तरह की outer packaging में आप देख सकते हैं और बहुत ही cool color combination है और जिखने भी declaration इस box में लिखी है वो सब इस tube में भी लिखी है quantity है इस product की 100 ml और इसका price रूपीज 399 और shelf value है इसकी 2 years तो अकर ऐसे दिखा जाए तो 100 ml quantity के लिए 399 रुपीज वैसे तो आपको लगेगा कि थोड़ा ज्यादा है मगर यह product जो है यह हमें pollution से भी बचाता है तो ऐसे देखा जाए तो overall यह एक बहुत ही अच्छी डील है product के ingredients की बात करूँ तो इसमें है eltromonus ferment extract और इसके लावा है fine lines and wrinkles मतलब यह इन सब factors पे भी काम करता है और क्यों है जरूरी इस product को खरीजना वह इसलिए क्योंकि pollutants in industrial smoke exhaust fumes and smoke exposure to your skin toxic loads everyday leaving it dull dry sensitive itchy and wrinkled मतलब यह इन सभी skin problems पे भी काम करता है packaging की बात करते है तो यह जो पैक है वो यह बहुत ही travel friendly है आप इसको कहीं पर भी लेके जा सकते है in fact holidays के लिए तो यह जो product है यह बहुत ही जारा useful है क्योंकि holidays में बहुत जादा हम लोग sun के exposure में आते हैं अगर हम hill station या beaches पे जा रहे हैं और साथी साथ pollution भी काफी जारा और इसकी खास बात यह है कि यह बहुत ही अच्छे से spread हो जाता है आपकी skin पर at first आपको लगेगा कि यह white glass छोड़ रहा है बट अगर आप इसको अच्छे से बाहर जा रहे है तो इसको आपको हर 2 घंटे में अपलाई करना है लेकिन अगर मैं अपने personal experience की बात करूँ तो यह आपको 5-6 hours तक बहुत अराम से sun से protection जो है वो देता है इस product की जो fragrance है वो बहुत ही mild है मतलब अगर आपको fragrance से problem है तो बिल्कुल भी जो sun के exposure में डायरेक्ट है और यह जो product है यह बहुत easily spread होता है आपके skin पे तो बहुत ही थोड़ा सा product जो है वो यूज होगा मतलब आप थोड़ से ही product को अपने face पे और अपने body भी लगा सकते है sunscreen को apply करने से पहले अपने face को अच्छे से cleanse करें और तोन करें और उसके बाद इस sunscreen को apply करें जूरत पड़े तो आप moisturizer भी अपलाई कर सकते हैं और इसको अपने eye area से दूर रखें बेटर होगा कि आप एक patch test जो है वो जूरूर ले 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 और इस तरह से अपने पूरे face पे spread करें और आप देख सकते हैं कि कितना easily absorb हो गया है और कितना अच्छा matte finish जो है वो मेरे face पर आया है so guys अगर मैं बात करो इस product के bronze और cons के बारे में तो cons तो मुझे इसका कोई भी तक नगर नहीं आया है और अगर फाइदों की बात करो तो फाइदत उसके बहुत सारे है क्योंकि यह सिफ आपको sun के damage से नहीं बलकि pollution के damage से भी आपके skin को बचाता है जो कि बहुत ही अच्छी vitamin B3 है मतलब फाइदे ही फाइदे है इस product के और सबसे खास बात ही यह जो product है यह water resistant भी है मतलब आने वाले summer और rainy season दोनों में ही यह जो product है यह काफी useful थाबित होगा आप लोगों के लिए cons के अकर में बात करो तो सिर्फ एक ही con है कि तो उड़ा सा costly है लेकिन अगर आप इस के लिए so guys this was my today's review video and I hope कि यह video आपके लिए बहुत ही informative साबित होगा और अगर आप सोच नहीं है इस product को खरीदे के बारे में तो do give it a try आप भी स्वाल करिए और मुझे comment box में बताइए कि कैसा रहा आपका experience इस product के साथ वीडियो को कुरा देख लिए लिए thank you so much guys और अभी इन्फर्मेटिव वीडियो लेके आती रहती हूं वीडियो आपको अच्छा लागा तो उसको लाइक कर दें और शेयर कर दें मैं मिलती हूं आप से ऐसे ही एक इन्फर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाए गाइस